हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज समोसा ना कचौड़ी ना पकौड़ी, आज हम लेके आए हैं ऐसा नाश्ता जो बहुत ही खाने में टेस्टी और लाजवाब है। तो चलिए फ्रेंड चलते हैं इसको बनाने। तो सबसे पहले तो ले लेना है आपको बॉयल किए हुए आलू और आपको इस तरह से आपको कद्दूकस कर लेना है। और साथ में मैंने ली हुई है एक प्याज, हरा धनिया और टमाटर और साथ में हरी मिर्च, इन सबको मैंने काट करके तैयार कर लिया है। तो आलू को आपको बॉईल कर लेना है, इसके बाद आपको कद्दूकस करके इसको तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने इस तरह से मोटा वाला जो कद्दूकस होता है उससे मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो इसको हाथों से भी मसल सकते हैं, पर कद्दूकस करने से क्या होगा कि ये इसमें एक भी लम्स नहीं रहेंगे और ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है और ये बिल्कुल सॉफ्ट आलू होकर के तैयार भी हो जाता है। क्योंकि आलू जो होते हैं कभी-कभी कब क्या होता है कि कम पकते हैं, तो इस तरह से आप चाहें तो कद्दूकस कर लीजिए, चाहे तो आप हाथों से इसको मसल लीजिए। इसके बाद हम डालेंगे फ्रेंड्स इसमें चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा डालेंगे भुजा हुआ जीरा पाउडर, साथ में ही हम डालेंगे स्वाद के अनुसार इसमें नमक। तो इस तरह से हमें सारे मसालों को इसमें डाल करके तैयार कर लेना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैंने इसमें डाला हुआ है चाट मसाला और हल्के हाथों से इस मसालों को हम मिला लेंगे। हमें ज़्यादा आलूओं को मसलने की ज़रूरत नहीं है, बस मसालों को इसमें हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारे आलू मसाला वाला बन करके तैयार हो चुका है। इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा काट करके हरा धनिया और थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी, जिससे हमारा जो नाश्ता होगा खाने में बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगा। तो ये फ्रेंड्स आलू हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब लेना है आपको एक बर्तन। बर्तन में आपको दिल डाल देना है दो चम्मच बेसन। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उसके हिसाब से आपको बनाना है। मैं बना रही हूँ ये चार लोगों के लिए। तो चार लोगों के लिए बना रहे हैं तो आपको चार चम्मच बेसन लेना है और यदि आप एक लोग के लिए बना रहे हैं तो एक चम्मच आपको बेसन लेना है। इसके बाद आपको लेना है स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हम हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे अजवाइन और साथ में ही डाल देंगे हम एक चुटकी इसमें हींग। हींग का जो फ्लेवर होता है बेसन में बहुत ही स्वाद को बढ़ा देता है और ये हमारे पचाने में भी बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसका घोल बैटर तैयार कर लेंगे। जैसे हम पकौड़ियों के लिए घोल तैयार करते हैं इसी तरह से हमें इस बेसन को घोल करके तैयार कर लेना है। इसमें एक भी लम्स नहीं रहनी चाहिए, इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। हमें बहुत ही अच्छा इसका एकदम सॉफ्ट घोल बना करके तैयार कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको गेहूं का हम आज नाश्ता बना रहे हैं, इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी इस तरह से रोटियों की। तो ये जैसे आप नॉर्मल रोटियाँ बनाते हैं उसी तरह से आपको तीन रोटियों की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप चाहें तो इसको मैदा से भी बना सकते हैं, पर मैंने पहले भी बताया कि मैं बहुत ही हेल्दी और साथ में टेस्टी नाश्ता बना रही हूँ, इसको हर कोई खा भी सकता है। तो मैंने ये गेहूं के आटे से नॉर्मल आटा लगा लिया था, इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है, ना ही नमक ना ही मोयन, और मैंने सादा तीन रोटी बना ली थी। तो इस तरह से आपको जैसे नॉर्मल रोटी हम बनाते हैं उसी तरह से आपको बनाना है। एक रोटी के ऊपर आपको सारे आलू को फैला देना है। इसके बाद हम रखेंगे इसमें दूसरी रोटी।
दूसरी रोटी के ऊपर हमें थोड़ा सा लगा देना है ये ग्रीन वाली चटनी, जो हम नॉर्मल चटनी बनाते हैं बनाते हैं। हरी मिर्च, लहसुन और हरा धनिया। इसके ऊपर हमें लेना है बारीक कटे हुए टमाटर, बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में आप चाहें तो इसमें खीरा, गाजर भी डाल सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आपके पास जो भी सब्जी हो आप उसको चॉप करके डाल सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम डालेंगे चीज़। यदि आपको चीज़ की रेसिपी देखना है तो मैंने इसका वीडियो डाला हुआ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक डाल दूँगी, तो आप इसको देख सकते हैं। ये मैंने घर में ही चीज़ बनाया हुआ है, बहुत ही ईजिली बन जाता है और ये मार्केट की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो मैंने इसको कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है, बारीक वाला जो कद्दूकस होता है इससे मैंने इसको डाल दिया। इसके बाद कुछ पीस मैं इसमें ऐसे ही चीज़ के डाल दूँगी ताकि ये बच्चों को चीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। वैसे तो हर कोई को पसंद रहता है, लेकिन ये बच्चों को कुछ ज़्यादा ही पसंद रहता है। तो कुछ मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है और कुछ मैं चीज़ के छोटे छोटे से पीस कट करके डाल दूँगी। थोड़ा सा मैं डाल दूँगी इसमें स्वीट कॉर्न, ये भी ऑप्शनल है, यदि आपके पास स्वीट कॉर्न नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि आपके पास जो भी सब्जी हो वो आप ले सकते हैं। इसके बाद हम एक रोटी और लेंगे, तीसरी वाली। इसके ऊपर हम उल्टे साइड से इसमें सॉस रखेंगे और बस इसको हमें थोड़ा सा हाथ से प्रेस करते हुए इन रोटियों को हम थोड़ा सा दबा देंगे। इससे क्या हुआ कि हमारी जो सब्जियां हैं रोटी में थोड़ा सा चिपक जाएंगी और रोटियां हमारी अलग निकलेंगी नहीं। इसके बाद हम लेंगे फ्रेश कढ़ाई, गैस को मैंने ऑन कर दिया है। इसके बाद हम एक छोटी चम्मच इसमें घी डालेंगे। इसके बाद में हमने जो ये फिलिंग वाली रोटी बनाई हुई है इसके हम इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको ढक्कन से एक मिनट के लिए कवर कर देना है और गैस को हम कर देंगे मीडियम। बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना, नहीं तो आपकी जो रोटी होगी नीचे साइड जल जाएगी। और एक मिनट बाद इसको हम पलट करके दूसरी साइड भी इसको सिकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी सिक करके तैयार हो जाती है और साथ में जो हमने इसमें चीज़ डाला हुआ है, इस तरह से कवर करने से चीज़ भी हमारा मेल्ट हो जाता है। आप चाहें तो इसको बगैर घी से भी सेक करके तैयार कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। आपको यदि बहुत ही ज़्यादा टेस्ट यदि आपको अच्छा लाना है तो आप इसमें एक चम्मच घी डाल सकते हैं। बगैर आप चाहें कि बगैर घी के इसको बनाना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बगैर घी के भी इसको सेक सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी रोटी सेक करके बहुत ही अच्छी तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है। तो अब हम इसको गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको हम निकाल लेंगे। इसके बाद आपको लेना है कटर, चाकू, आपके पास जो भी हो, आप इसके हम काटेंगे पीस। तो इस तरह से पहले हम सीधी लाइन बनाएंगे, इसके बाद तिकोनी बनाएंगे और आपको जिस जितने छोटे बड़े पीस करना हो उसके हिसाब से आप इसको कर लीजिए। तो आप चाहें तो इसको इसी तरह से खा सकते हैं, पर इसको हमें अभी और स्वादिष्ट बनाना है तो अभी हम इसमें और भी कुछ करने वाले हैं। तो बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो में।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, इसे देखिए कितने सारे हमारे पीस कट करके तैयार हो चुके हैं। तो थोड़ा सा ये कम कटा हुआ, अभी मैं थोड़ा सा और काट करके देखिए मैं एक एक करके पीस आपको दिखा रही हूँ कि ये कितने अच्छे से बन करके तैयार हुआ है। इसको आप सैंडविच भी बोल सकते हैं, इसको आप पिज़्ज़ा भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें हर सभी चीज़ों का इसमें फ्लेवर है। तो इस तरह से नाश्ता बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। आप चाहें तो इसको अब इसी तरह से बच्चों को टिफ़िन में, लंच बॉक्स में, चाय के साथ में इसको दे सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैं ढेर सारे इसके पीस काट करके तैयार कर लिए हैं और ये बहुत जल्दी बन करके तैयार भी हो चुका है। तो आप चाहें तो इसको ऐसे ही खा लीजिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको और भी अच्छा टेस्टी बनाने के लिए जो मैंने घोल बना करके तैयार करके रखा हुआ था बेसन का, अब आपको क्या करना है, इसमें आप घोल को थोड़ा सा डिप करके इसको फ्राई करना है। तो इस तरह से आपको पहले तो बेसन से अच्छे से कोटिंग कर लेना है। तो आप चाहे तो इसको हाथों से अच्छे से कवर कर लीजिए, चाहे आप चम्मच से, आपको जैसा भी सही लगे। तो इस तरह से हमें एक एक करके सारे पीसेस को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो मैंने देखिए कढ़ाई में ऑयल डाल दिया था, ऑयल काफ़ी अच्छा गर्म हो चुका है। थोड़ा सा गैस को हम स्लो करेंगे क्योंकि कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा गर्म है और अब हम इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने जो ये बेसन से कोटिंग की है इसको भर पकाना है। ये अंदर से पका हुआ है तो अब हमें ज़्यादा इसमें टाइम लगने वाला नहीं है। और ख़ास बात यह है कि इसमें ऑयल भी बहुत ही कम लगता है। तो इस तरह से हमें एक बार में जितने बन करके तैयार होंगे उतना हम बना करके तैयार कर लेंगे। और जैसे भी आपको लगे कि नीचे थोड़ा सा सिक चुका है तो दूसरे साइड से भी पलट करके हम इसको क्रिस्पी होने तक सेक करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हम धीरे से पलट लेंगे। अब आपकी जो फिलिंग है ना तो ये फैलेगी ना बिखरेगी और ये बगैर ब्रेड का आप ब्रेड पकौड़ा बना करके तैयार कर सकते हैं। जब आप इस तरह से बच्चों को नाश्ता देंगे तो बच्चों को पता ही नहीं चलेगा कि आप ये बगैर ब्रेड के इतना हेल्दी नाश्ता बना करके तैयार किया है। आप चाहें तो इसमें फ्रेंड्स थोड़ा सा बेसन में तिल ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें सारे जो पीसेस हैं अच्छे से फ्राई कर लेना है और इनको थोड़ा सा मीडियम आंच में थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक उलट पुलट करके हमें सेक करके तैयार कर लेना है। तो देखिए एक बार में ये तीन पीस आए थे, थोड़ी सी कढ़ाई छोटी है। इसी तरह से हम सारे पीसेस तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी क्रिस्पी हो चुका है। इस तरह से हम बारी बारी सभी पीसों को सेक करके तैयार कर लेंगे। तो है ना फ्रेंड्स, ये मैजिक एकदम बगैर ब्रेड का ये ब्रेड पकौड़ा बन करके तैयार हो चुका है। तो जो सिकते जाएंगे इसको हम निकाल लेंगे।
तो इस तरह से ये नाश्ता बना करके फ्रेंड्स आप तैयार कर सकते हैं। और वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो या थोड़ा सा भी आपको हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और यदि मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप भी इसी तरह से हेल्दी हेल्दी रेसिपी को बना करके इंजॉय कर सकें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें सारे जो हमने सेक करके तैयार किए हैं इनको हम निकाल लेंगे और अभी जो कुछ बचे हुए हैं उनको भी इसी तरह से हम सेक करके तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी फ्रेंड्स नाश्ता बन करके तैयार होता है और खाने में तो ये है ही बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, क्योंकि हमने जो भी सामग्री डाली हुई है सारी घर में रखी हुई चीज़ों को हमने इसमें यूज किया है। और इस तरह से नाश्ते बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, क्योंकि इस समय चल रही हैं छुट्टियां बच्चों की, तो बच्चे कुछ ना कुछ सारा दिन चट चटपटा खाने का मन करता है। तो इस तरह से आप उनको बनाइए, खिलाइए। और आप चाहें तो इसको सॉस के साथ में दे सकते हैं और आप चाहें तो इसको चटनी के साथ में दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सारा हमारा हेल्दी नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। तो हम इसको किसी प्लेट में, इसके बाद मैंने फ्रेंड्स बनाई हुई है हरी चटनी की। आप चाहें तो इसको दही के रायते के साथ में भी ले सकते हैं, चाय के साथ यदि आपको पसंद है तो आप चाय के साथ ले सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, तो बनाइए फ्रेंड्स ज़रूर। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी आज की चटनी बन करके तैयार है। हम लोग चटनी के साथ में एंजॉय करेंगे। यदि आपको सॉस के साथ में पसंद है तो आप सॉस के साथ में इनको ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे नई।